अगला पॉइंट देखते हैं, गेट क्या होता है। तो ये रनर सिस्टम में ही गेट हमारा आता है। तो गेट किसे बोलते हैं? तो गेट एक ऐसा पॉइंट है जो मटेरियल को गेट पॉइंट से ही कोर और कैविटी में फिल करता है मटेरियल को। जैसे मान लीजिए कि ये हमारा, इसी को हम गेट गेट बोलते हैं, जिससे ये कंपोनेंट को कंपोनेंट कनेक्ट करके रखता है कंपोनेंट, उसी को हम गेट बोलते हैं। तो गेट क्या करता है? गेट जो रनर सिस्टम और कंपोनेंट दोनों को कनेक्ट करके रखता है। जैसे कि हमारा कंपोनेंट हो गया और ये गेट हो गया, रनर हो गया, इन दोनों को कनेक्ट करके जो रखता है, ज्वाइंट करके रखता है, उसी को हम गेट पॉइंट बोलते हैं। उसी पॉइंट को हम get point बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, mould वेंट क्या होता है। Mould वेंट मतलब क्या कि जो, जो mould में हम वेंट लाइन देते हैं, वेंटिंग देते हैं, वो क्यों देते हैं? Mould में देने का उसका क्या कारण होता है mould वेंट देने से? देखिए, mould वेंट का वर्क होता है जब इंजेक्शन के दौरान mould में अनवांटेज गैस बनती है या क्रिएट हो जाती है, उसमें इंजेक्शन जब करते हैं तो उसमें कुछ गैसें बन जाती हैं जो अनवांटेज होती है, जो हमारे यूज में नहीं होता है, वो गैसें, वो गैस क्रिएट होता है और जो प्रोडक्ट के लिए प्रॉब्लम देने लगता है। इसलिए उस गैस को उस mould से बाहर रिलीज होने के लिए हम mould में कुछ लाइन देते हैं, जिसे हम बेंट लाइन बोलते हैं या बेंटिंग लाइन बोलते हैं। तो उसी लिए हम उस mould, किसी भी mould में हम बेंटिंग लाइन देते हैं कि उसमें जो अनवांटेज गैस बनती है, क्योंकि मटेरियल हमारा हीट रहता है, गर्म होती है मटेरियल, वो जब इंजेक्शन करेगी तो उसमें गैस क्रिएट होगी, उस गैस को mould से बाहर निकलने के लिए हम बेंटिंग लाइन उस mould में देते हैं, नहीं तो हमारा कंपोनेंट जो होगी वो डिफेक्ट बन जाएगा। कूलिंग चैनल या cooling system क्या होता है, इसके बारे में देखेंगे कि cooling system क्या होता है। cooling system mould में दिया जाता है क्योंकि mould में इंजेक्शन कंप्लीट हो जाता है, उस प्रोडक्ट को सॉलिडिफाई करने के लिए पाइप के द्वारा हम वाटर को इन और आउट लाइन से दिया जाता है, जिसके द्वारा कंपोनेंट में श्रिंकेज नहीं आता है। कहने का मतलब क्या कि cooling system इसलिए ये जो सिस्टम दिखाई दे रहा है ये cooling system है, इसी को हम cooling system बोलते हैं। ये किसी भी mould में हम cooling system इसलिए दिए जाते हैं कि जो पार्ट हमारा injection moulding machine में बन रही है, उस mould में बन रही है, वो सॉलिडफाई हो जाए, मतलब सॉलिड में बन जाए, सॉलिड रूप में क्रिएट हो जाए। नहीं तो अगर सॉलिड नहीं होगी तो हमारा पार्ट ख़राब हो जाएगा, श्रिंकेज आ जाएगी, कहीं से स्क्रैच आ जाएगा, कहीं कहीं धब्बे टाइप का आ जाएगा। इसलिए सॉलिडिफाई करने के लिए हम इस पाइप के द्वारा, इस पाइप के द्वारा mould में इन और आउट देते हैं, ताकि पानी हमारा अंदर जाएगा mould में और उसको कूल करके फिर एक पाइप से बाहर आ जाएगा, तो हमारा जो पार्ट बनेगा वो श्रिंकेज नहीं बनेगा। इसलिए हम mould में इस cooling system को देते हैं। तो उसी सभी प्रोसेस को ही हम cooling system नाम देते हैं।